जब से नीतीश कुमार शिक्षक नियुक्ति पत्र बांटने की बातें कही है, तब से विपक्षियों ने ताबड़तोड़ हमला करते जा रहे हैं। बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति हंगामे पर नीतीश ने तोड़ी चुप्पी, कहा यूं ही अंडबंड बोलता है सब। बीपीएससी शिक्षक बहाली पर सवाल उठाने और घोटाले के आरोप लगाने पर निशाना साधे नीतीश कुमार। मुख्यमंत्री ने कहा कि विपक्षी यूं ही अंडबंड बोलता रहता है, शिक्षक नियुक्ति में कोई कहीं गड़बड़ी नहीं है। नीतीश कुमार ने बुधवार को पटना स्थित ऊर्जा ऑडिटोरियम में लगभग चौदह हजार करोड़ रुपया की बिजली परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। कार्यक्रम समाप्ति के बाद उन्होंने मीडिया से बातचीत की। जो बोलता है उल्टा सीधा बोलने दीजिए, हम तो सिर्फ काम करते हैं। नीतीश कुमार बीजेपी पर निशाना साधते हैं, बोलते हैं कि हम तो काम करने वाले हैं, सिर्फ कहने वालों को कहने दीजिए। नीतीश कुमार बोलते हैं कि हम विकास कर रहे हैं, अन्य पार्टियों की जलन हो रही है, वो नहीं चाहती है कि बिहार में विकास हो, हम तो विकास करने वाले हैं। नीतीश कुमार ने कहा बीजेपी से हमने इसलिए दूरियां बनाई कि विकास नहीं करना चाहती थी बिहार को, बिहार को कुछ देना नहीं चाहती थी, हमने सोचा कि इससे दूर रहे तो अच्छा रहेगा। लेकिन चिराग पासवान नीतीश कुमार को दोहरी नीति बताते हैं, बोलते हैं कि बिहार के साथ ऐसा व्यवहार क्यों किया जा रहा है। चिराग ने डोमिसाइल नीति को गलत बताया और बाहरी उम्मीदवारों को नौकरी देने से विरोध जताया। बोला बिहार में रोजगार नहीं है, अदर राज्य को रोजगार दे रहे हैं नीतीश कुमार। जब से नीतीश कुमार बीपीएससी शिक्षक नियुक्ति पत्र बांटने की बातें कही है, तब से तहलका मचा है। चिराग पासवान तो बताते हैं कि आउटडोर से पैसा लेकर नियुक्ति प्रमाण पत्र दिया जा रहा है। इस शिक्षक बहाली पर बता दें आपको कि विजय सिन्हा, सम्राट चौधरी, बीजेपी के कई नेता शिक्षक बहाली में गड़बड़ी के आरोप लगा चुके हैं। चिराग तो ये भी बताते हैं कि अनपढ़ों को भी नियुक्ति पत्र दिया जा रहा है। नीतीश कुमार बिहार के लोगों को गड्ढे में ढकेल रहे हैं, विकास नहीं करना चाहते हैं। आखिर नीतीश कुमार के मन में क्या चल रहा है? चिराग बताते हैं कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने का ख्वाब देख रहे हैं। वहीं नीतीश कुमार बोलते हैं कि विकास देखकर अन्य पार्टियों को जलन हो रही है, वो लोग नहीं चाहते हैं कि हमारा बिहार का विकास हो, हम तो चाहेंगे कि बिहार के विकास करें। बगैर नीतीश कुमार के नाम लिए बगैर लोगों की पानी हजम नहीं हो रही है। नीतीश कुमार दो नवंबर को गांधी मैदान में शिक्षक नियुक्ति पत्र बांटने जा रहे हैं और लोगों की हालत पंचर होती जा रही है।